वेल्कम फ्रेंड्स आज हम टैली में कुछ और ट्रांजेक्शन के बारे में समझेंगे जैसे हमारे पास यहां पर फर्स ट्रांजेक्शन गिवन है अब हम देख सकते हैं जो हमारे पास यहां पर टू एंट्री में हमने बताया है कि हमने पर्चेस किया है अनिल से गोड्स पर्चेस किये हैं हमने अनिल से और सेकिट एंट्री में हमने बताया है कि जो अनिल को हमने पेमेंट की है वो कैश में पेमेंट की है इस तरह हमारे पास दो एंट्री बनती है फर्स एंट्री में हम देखते हैं जो पर्चेस है वो यहां पर एक तरह का एक्सपैंस है और एक्सपैंस को हम डेबिट साइड म को हमने debit side में एंटर किया है अब हम second entry में देखते हैं अनिल यहां पे हमें आरा giver है क्योंकि हम purchase कर रहे है अनिल से goods तो अनिल हमें goods दे रहा है इस तरह जो यहां पे हमारा personal account रूल apply होता है अनिल हमारा यहां पे giver है और giver को हम credit side में एंटर करते हैं इसलिए हमने अनिल को credit side में एंटर किया है अब हम हमारे पास जो first entry बनी है वो इस तरह से है purchase account debit 9000 तो अनिल 9000 अब हम second entry को read करते हैं यहां भी हम देख सकते हैं जो अनिल है वो यहां पे receiver है क्योंकि हम payment दे रहे हैं वो payment receive कर रहा है अब हम यहां पे हमारा personal account rule again apply होता है जो receiver होता है उसको हम debit side में enter करते हैं क्योंकि personal account rule में यह बताता है all receiver are entered in debit side and giver are entered credit side इसलिए हमने अनिल को debit side में enter किया है और हम देखते हैं जब हम cash में payment करेंगे तो हमारे पास से cash reduce हो जाता है जब cash में reduction होती है तो हम cash को credit side में enter करते हैं इस तरह से हमारे पास जो second entry बनी है वो यह है अनिल debit 9000 to cash account 9000 इस तरह से हमारे जो first entry है वो complete हो चुकी है first transaction अब हम second transactions को read करते हैं on 20 July 2012 paid salary to Raj रूपीज 8000 rent रूपीज 2500 wages to Ramesh रूपीज 1,000 means 20 July 2012 को हमने salary pay की है राज को 8000 रूपे rent pay की है 25 का और wage जो salary है वो pay की है Ramesh को 1000 की अब हम देख सकते हैं कि जो यहां पे salary rent और wages है यह एक तरह से सारे हमारे पास expense है क्योंकि salary भी हमारे पास यहां पे expense है rent को भी expense में include करते हैं और wages को भी इस तरह से जो expenses होते हैं वो हम first entry में first transaction में भी बढ़ चुकी है expenses are and losses are entered in debit side according to personal account rule अब हम देख सकते हैं हमने salary wages और rent को हमने debit side में enter किया है और हम देखते हैं जब हम cash में payment करेंगे payment हम salary की करेंगे rent की करेंगे wages की तो हमारे पास से cash चला जाएगा और हम यह जब हमारे पास से cash चला जाता है तो उसको हम credit side में enter करते हैं क्योंकि यहां पे हमारा real account rule apply होता है real account rule हमें यह बताता है debit word comes in and credit word goes out जो चीज़ा हमारे पास से चली जाती है उसको हम credit side में enter करते हैं इस accordingly हमारे पास जो entries बनी है वह इस तरह से है salary account debit 8000 यहां भी हम वह amount देंगे जो हमें transaction में given है अब हमारे पास rent है rent account debit 2500 जो इसकी value भी हमारे पास given है wages account debit 1000 यहां पे भी इसकी value given है to cash account इन दिनों का हम plus करके जो हमारे पास amount आएगी वह हम cash account में enter करेंगे 12500 इस तरह से मारे पास जो second transaction है वह complete हो चुकी है अब हम third transaction को read करेंगे on 23 July 2012 rent due to land landlord Rs.1000 अब हम इस entry को ध्यान से read करते हैं 23 July 2012 को जो rent है जो due था वो हमने landlord को pay किया है 1000 का अब हम देख सकते हैं due मतलब यहां पे है pay नहीं किया हमने मतलब rent था जो हमने pay नहीं किया वो 1000 का था अब हम देखते हैं यहां पे हमने जो second entry बनाई है वह rent outstanding की अब हम सबसे पहले यहां पे outstanding को read करते हैं यह हमारे पास वो current year यह हमारे पास वो amount होती है जो current year से related होती है जिने हम current year के end तक पे नहीं करते उसको हम rent outstanding बोल सकते हैं अब हम देखते हैं कि जो rent है हमने second transaction में इसको हमने credit side में एक्सपैंस है इसलिए expenses को nominal account rule के according हम debit side में enter करते हैं अब हम देखते हैं कि जो second entry हमारी rent outstanding account इसको हमने credit side में enter किया है क्योंकि हमारा cash है वो कम हो चुका है इसलिए हमारे पास जो entry बनी है वो इस तरह से है rent account debit 1000 to rent outstanding account 1000 अब हम last transaction read करते हैं on 25th July 2012 paid income tax rupees 8000 means 25 July 2012 को income tax pay किये गया है 8000 रुपे का अब हम देखते हैं जो income tax है उसको हम drawing account के under लेते हैं क्योंकि जो income tax होता है वो किसी personal use के लिए use करते हैं इसे हम business के profit में से pay करते हैं other language में हम देख सकते हैं जब हम income tax को profit में से pay करते हैं इसके सामने हम वो amount देते हैं जो amount हमारे पास given है अब जब हम income tax pay करेंगे तो हमने cash में pay किया है तो हमारा cash account reduce हो जाएगा हम पहले भी read कर चुके हैं जब cash account reduce होता है तो उसको हम credit side में enter करते हैं क्योंकि यहां पे हमारा real account rule apply होता है real account rule के according जब जो चीज़ हमारे पास से चली जाती है कम हो जाती है उसको हम credit side में enter करते हैं इस तरह से हमारे पास जो entry बनी है वो इस तरह से है drawing account debit 8000 to cash account 8000 thank you